नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त बंगाल में लगातार हिंसा देखने के लिए मिल रही है। बंगाल में भाजपा और TMC के कार्यकर्ताओं के बीच भिड़ंत देखने के लिए मिल रही है। यही नहीं, पुलिस द्वारा जो गोली चलाने के इंसिडेंट निकलकर सामने आए, उसमें अब पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee का बयान सामने आया है, जो कि आपको सुनने के बाद सन्न कर देगा। क्या कहा है पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने, इसके बारे में हम विस्तार से बात कर लेते हैं। बंगाल में भाजपा के Nabanna Abhiyan के दौरान जो है पुलिस के साथ हुई हिंसक झड़प की घटना को लेकर मुख्यमंत्री mamata banerjee ने भाजपा पर बरसते हुए जमकर उन्होंने हमला बोला। mamata banerjee ने कहा कि पुलिस चाहती तो आंदोलनकारियों पर गोली चला सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं किया। पुलिस ने बहुत संयम के साथ स्थिति का मुकाबला किया। पूर्व मेदिनीपुर जिले में प्रशासनिक बैठक, बैठक के दौरान पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने ये आरोप लगाया कि लोग नहीं मिलने के कारण भाजपा ने बंगाल सीमा से सटे दूसरों राज्यों से ट्रेन के जरिए गुंडों को लाकर आंदोलन के नाम पर गुंडागर्दी की और उत्पात मचाया। इसके चलते लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ा। साथ ही दुर्गा पूजा से पहले व्यवसायियों को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। उन्होंने ये भी दावा किया कि भाजपा के गुंडों ने मार्च के नाम पर बम, गोली, बंदूक और पत्थरों से हमला किया, जिसमें बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। अब सोचने की बात यह है कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का ये बयान है, कहती है कि लोगों को यहाँ लोग नहीं मिले तो इसलिए mamata banerjee का कहना है कि पश्चिम बंगाल में लोग नहीं मिले तो ट्रेन में दूसरे राज्यों से लोगों को भरकर लेकर आए। कहीं ना कहीं इस बात से mamata banerjee खुद की भी सिक्योरिटी पर सवाल खड़े कर रही है, पश्चिम बंगाल के सिक्योरिटी पर भी सवाल खड़े कर रही है। अगर वो कहती है कि भाजपा बम, गोली, बंदूक लेकर इस रैली में शामिल हुई है और बाहर दूसरे राज्यों से लोगों को लाया गया है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर पश्चिम बंगाल के प्रशासन पूरी तरह से विफल होती हुई नजर आ रही है। क्योंकि अगर ऐसा हुआ है तो पश्चिम बंगाल में इस तरीके से हथियार ले आना या इस तरीके से घुसपैठ कर पाना तब तो काफी आसान है, क्योंकि अगर प-, इतने सारे लोग भारी मात्रा में, जैसा कि मुख्यमंत्री mamata banerjee कह रही है, अगर गोली बंदूक लेकर ट्रेन में ट्रैवल करके पश्चिम बंगाल पहुंच सकते हैं, वो भी दूसरे राज्य से, तो आप समझ सकते हैं कि कानून व्यवस्था अब सवाल के घेरे में है। और ये टिप्पणी जो है वो mamata banerjee खुद कर रही है, यानी खुद के प्रशासनिक, खुद का उनका जो प्रशासनिक ऑर्डर है वो उस पर ही सवाल खड़े कर रही है। ममता ने यहां तक कहा कि गणतांत्रिक देश में शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक तरीके से आंदोलन करने का सभी को अधिकार है, लेकिन इसके नाम पर इस प्रकार के समाज विरोधी कार्य को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। गुंडागर्दी में शामिल लोगों के खिलाफ पुलिस कानून के अनुसार ठोस कदम उठाएगी। ममता ने पुलिस पर हमले, आगजनी आदि की पूरी तरह से भाजपा को जिम्मेदार ठहराया। लेकिन साफ तौर पर अगर आप देखेंगे पश्चिम बंगाल में जो मुख्यमंत्री ये कह रही है कि पुलिस गोली चला सकती थी या कर या चीजें किया जा सकता था, उसी पुलिस की बर्बर तस्वीरें सामने आई है। किस तरीके से बीजेएमएम का जो कार्यकर्ता है उन्हें पीटा गया, किसी के सिर पर चोट है, किसी के हाथ में चोट है। यही नहीं, एक पुलिसकर्मी एक बड़े डंडे से एक महिला, एक पुरुष पुलिसकर्मी एक महिला को डंडे से पीटते भी नजर आए, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर देखने के लिए मिल रही है। भाजपा के लोग, भाजपा के कार्यकर्ता जब शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन कर रहे थे तो आंसू के गोले, पानी जो है पानी की बौछार करके पहले उन्हें उकसाने की जो है प्रयास किया गया। उसके बाद इस तरीके से mamata banerjee का बयान सामने आ रहा है जो ये बता रहा है कि mamata banerjee अब अपने किए कराए पर जिस तरीके से अब सवाल उठने लगे हैं उसे कवर अप करने की कोशिश कर रही है। गोली ही क्यों बाकी रही, पुलिस चलाती, तो इसके बाद भाजपा का ये भी बयान था। बता दें, ममता के बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया जताते हुए प्रदेश भाजपा के प्रवक्ता शमिक भट्टाचार्य ने कहा कि गोली चलाना ही क्यों बाकी रहा, पुलिस ये भी चला ही लेती। उन्होंने दावा किया कि भाजपा के शांतिपूर्ण मार्च को रोकने के लिए पुलिस ने सारी सीमाएं लांघ दी और कार्यकर्ताओं और नेताओं पर बल प्रयोग कर आंदोलन को कुचलने का प्रयास किया। बता दें कि मंगलवार को Nabanna Abhiyan के दौरान हावड़ा और Kolkata रण क्षेत्र बन गया था और कई घंटे तक पुलिस और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच जमकर झड़प देखने के लिए मिली। इनमें 350 से ज्यादा कार्यकर्ता जबकि 27 पुलिसकर्मी घायल हो गए थे। बंगाल जो है वो एक रण की भूमि बन गई और इस रणभूमि के दौरान दोनों ही एक दूसरे पर आरोप लगाते नजर आए। BJP के लोग TMC पर तो TMC के लोग भाजपा भाजपा को जिम्मेदार ठहराते नजर आए। साफ तौर पर mamata banerjee भी अब पुलिस के किए कराए पर जो है सफेद चादर डालने की कोशिश कर रही है और साफ तौर पर इसे जो जो है ढकने की कोशिश कर रही है और ये कह रही है कि पुलिस जो है गोली चला सकती थी लेकिन चलाया नहीं। साफ तौर पर आपको बता दें कि ये कहा जा रहा है कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ने पश्चिम बंगाल को नॉर्थ कोरिया बना दिया है और जहां के डिक्टेटर वो खुद बन गई है। एक तरफ कहती है कि इस तरीके से शांतिपूर्ण आंदोलन करना सही है, तो दूसरी तरफ उसी शांतिपूर्ण आंदोलन को जो है कुचलने के लिए जो है पुलिस का इस्तेमाल करती है, प्रशासन का इस्तेमाल करती है, झूठे आरोप लगाती है और उन आरोपों के वजह से ही पश्चिम बंगाल की प्रशासनिक व्यवस्था, पश्चिम बंगाल की कानून व्यवस्था आज कटघरे में खड़ी है। जिस तरीके से पुलिस की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, कभी महिलाओं को पीटते हुए, कभी बर्बर तरीके से जो है कार्यकर्ताओं को पीटते हुए, कभी उनके ऊपर जो है बल प्रयोग करते हुए, कभी किसी के सिर पर लाठियों से मारते हुए, तो कभी किसी के हाथ पर, और कभी अगर कोई भीड़ में चलता हुआ गिर गया हो तो उसके ऊपर एक साथ तीन चार पुलिस कर्मचारियों के डंडे बरसाने की तस्वीरें हो जो कि आपको विचलित कर सकती है।
लेकिन इन सब करतूतों के ऊपर इन सब करतूतों के ऊपर चादर डालने का काम खुद पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee अपने बयानों से करने की कोशिश कर रही है। आखिर वो कहना क्या चाहती है कि क्या गोली चलाना ही बाकी रह गया था? ये खुद कह रही है कि गोली चलाया जा सकता था, यानी अगर ये उग्र होता तो ये माना जा सकता है कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के मन में ये भी एक ऑप्शन था, ये भी एक विकल्प था कि अगर जरूरत आन पड़ी तो पुलिस को वो जो है गोलियों का सहारा भी लेना पड़ चुका, पड़ सकता है। क्योंकि जिस तरीके से mamata banerjee ये बयान दे रही है कि सिर्फ गोली चलाना ही बाकी था, पुलिस ने है गोली नहीं चलाया और संयम दिखाया। अगर पश्चिम बंगाल की प्रशासन में डंडों से पीटना संयम का उदाहरण है, अगर पश्चिम बंगाल की पुलिस के लिए जो है पुरुष जो पुलिस पुलिसकर्मियों का महिला को पीटना संयम का उदाहरण है, अगर किसी तरीके से शांतिपूर्ण आंदोलन में जो है कार्यकर्ताओं के साथ मारपीट करना, उनके ऊपर पानियों की बौछार, आंसू गैस के गोले दागना अगर संयम का उदाहरण है, तो सवाल ये खड़ा होता है कि इस तरीके की संयम को लेकर mamata banerjee पश्चिम बंगाल को आखिर क्या बनाना चाहती हैं? क्योंकि जहां पर एक तरह के बयान जो है वो बदलती नजर आती हैं, जहां पर खुद प्रशासन की दुहाई देने वाली ये कहती है कि पश्चिम बंगाल में इन्हें लोग नहीं मिल रहे हैं तो दूसरे राज्यों से गाड़ियों से लोग जा लाया जा रहा है, कहीं ना कहीं एक प्रशासन पर खुद सवाल खड़े करती है, दूसरी तरफ प्रशासन को सहारा देने के लिए झूठों का आडंबर जो है वहां पर लगा देती है। तो ये है पश्चिम बंगाल की कहानी जब आपको हम बता रहे हैं कि किस तरीके से पश्चिम बंगाल में राजनीति तो बदली ही, हिंसा भी बदली ही और हिंसा का अब रूप भी बदलता नजर आ रहा है। पहले जिसे हिंसा कह के करार दिया जाता था, BJP की तरफ से हुई तो हिंसा और TMC की तरफ से हुई तो इसे संयम का उदाहरण बताया जा रहा है। और ये हम नहीं, ये पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee अपने शब्दों में बयां करती नजर आ रही हैं। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee ये कि वो जो सिचुएशन देखने के लिए मिले उस सिचुएशन पर बात करना, जिस तरीके से कानून ऑर्डर विफल हुआ है उसको लेकर बात करने के बजाय ये कहती हैं कि पुलिस चाहती तो गोली चला सकती थी पर ऐसा नहीं किया, उन्होंने संयम का उदाहरण दिया। तो ये पश्चिम बंगाल का संयम था जो आप अपनी टीवी पर देख रहे थे, ये पश्चिम बंगाल का संयम था जो अपने आंदोलन जीवियों के ऊपर, जो कार्यकर्ता थे उनके ऊपर डंडे लाठी बरसाने, पानी की बौछार करने, आंसू गोले दागने, एक के बाद एक लोगों को घायल चोटिल करने के तरह जो आपने विचलित तस्वीरें देखी है वो पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee के हिसाब से पुलिस द्वारा एक संयम का उदाहरण था। अब ऐसे में पश्चिम बंगाल के इस संयम के उदाहरण का फैसला जो हम आपके हाथ पे छोड़ते हैं, क्योंकि हमने आपको ये खबर जो है बड़े विस्तार से बताई है कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री क्या कुछ कह रही है। और अब इस पूरे मामले को लेकर आपकी भी जो राय हो पश्चिम बंगाल में पश्चिम बंगाल प्रशासन के संयम को लेकर, जैसा कि mamata banerjee कह रही हैं, इस पर आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।